आज मैं Explain करने वाला हूँ 2013 में रिलीज हुई एक American crime action movie Pain and Gain, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग है 6.4 आउट ऑफ 10। ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित है, जिसमें कि तीन लोगों ने अपने सपनों की लाइफ जीने के लिए एक शॉर्टकट तरीके को अपनाया और उसके बाद उनके साथ क्या हुआ, ये जानने के लिए मूवी की एक्सप्लेनेशन स्लैश Summary शुरू करते हैं। मूवी की शुरुआत में हमें मूवी के मेन कैरेक्टर को दिखाया जाता है, जिसका नाम डैनियल लूगो होता है। वो छत पर एक्सरसाइज कर रहा था, तभी उसे पुलिस की कार की सायरन सुनाई देती है और डैनियल भागने लगता है। उसे पकड़ने के लिए पुलिस की बहुत बड़ी टीम आई होती है। ये देखकर हम अंदाजा लगा सकते हैं कि डैनियल ने जरूर कुछ बहुत बड़ा किया होगा और डैनियल उनसे बचकर भागने की कोशिश करता है, पर भागते समय वो पुलिस की कार से टकरा जाता है। अब हमें डैनियल का फ्लैशबैक दिखाया जाता है। डैनियल एक जिम ट्रेनर था, उसे फिटनेस से अलग लेवल का प्यार था। वो फिटनेस के जरिए ही सब कुछ हासिल करना चाहता था। उसका जिम में एक साथी भी होता है जिसका नाम एड्रियन था। वो भी एक बॉडी बिल्डर था, पर उसमें पेशेंस नहीं थे, इसलिए वो जल्दी से बॉडी बनाने के लिए स्टेरॉइड लेने लगता है, जिससे उसकी बॉडी बहुत तेजी से ग्रो करती है। डैनियल जिम में आने वाले लोगों को ट्रेन किया करता था। वो सभी भी डैनियल से बातें किया करते थे, पर्सनल बातें, पर ये महज बातें होती है। डैनियल को ऐसी ही एक लड़की पसंद थी जिसे वो ट्रेन किया करता था। वो डैनियल से पर्सनल बातें किया करती थी, इसलिए डैनियल सोचता है कि अब बात आगे बढ़ानी चाहिए और वो उसे कॉफी के लिए पूछता है, पर वो लड़की उसे ऐसे मना कर देती है जैसे उसकी कोई हैसियत ही ना हो। अब धीरे धीरे डैनियल को समझ आ रहा था कि उसके सपने ऐसे तो पूरे नहीं होंगे, क्योंकि उसे चाहिए तो बहुत कुछ था, पर उसकी पेमेंट उतनी नहीं थी। उसी समय डैनियल के पास एक नया क्लाइंट आता है जिसका नाम विक्टर होता है। विक्टर काफी अमीर आदमी था और वो हमेशा अपने पैसों और रुतबे का दिखावा करता था। डैनियल भी चाहता था कि उसकी लाइफ भी विक्टर की तरह हो, उसे सभी तरह की सुख सुविधाएं मिले। डैनियल वो सब पाना तो चाहता था, पर उसे पता नहीं था कि ये सब कैसे हासिल किया जाए। एक दिन डैनियल अपने घर में होता है, जहाँ टीवी पर एक आदमी जॉनी वू का एक शो चल रहा था, जहाँ वो बता रहा था कि पहले मेरे पास भी कुछ नहीं था और अब देखो मैं अपनी लाइफ कैसे जी रहा हूँ। अगर तुम भी अपनी लाइफ मेरी तरह जीना चाहते हो, अपनी सभी ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो, तो आपको मेरा सेमिनार ज्वाइन करना चाहिए। और डैनियल जॉनी वू का सेमिनार ज्वाइन करता है, जहाँ पर जॉनी वू सभी को सक्सेस पाने के दो मेथड के बारे में बताता है, पहला डूअर और दूसरा डॉन्टर। और जॉनी बोलता है कि तुम सभी को हमेशा डूअर बनना है, ना कि डॉन्टर। तुम वही करोगे जो तुम्हें सही लगेगा। और वो सक्सेस पाने का तीन स्टेप भी बताता है कि पहले गोल डिसाइड करो, उसके बाद प्लान फिक्स करो और तीसरा बस इसे फॉलो करो। डैनियल उसकी बात से बहुत प्रभावित होता है और अगले दिन जब वो जिम आता है तो वही तीन स्टेप्स उसके दिमाग में चल रहे होते हैं और वो फाइनली पहला स्टेप डिसाइड करता है, जिसमें वो एक अमीर आदमी को किडनैप करने वाला था। और स्टेप टू था उसकी सारी दौलत को अपने नाम करना।
और तीसरा स्टेप था किसी भी हालात में इस प्लान को पूरा करना, चाहे रास्ते में जो कुछ भी आए। डैनियल ने प्लान तो बना लिया था, पर इसे एग्जीक्यूट करने के लिए उसे और लोगों की ज़रूरत थी। इसलिए डैनियल अपने दोस्त एड्रियन को भी इस प्लान के बारे में बताता है और उसे बोलता है कि हम ये लाइफ डिजर्व नहीं करते, हम इससे अच्छी लाइफ डिजर्व करते हैं जो हम लेकर रहेंगे। इसलिए एड्रियन भी इस काम के लिए तैयार हो जाता है, पर उन्हें अभी भी एक आदमी की ज़रूरत थी। तभी डैनियल का एक दोस्त डैनियल की मुलाकात एक आदमी से कराता है और यहाँ पर एंट्री होती है the rock की, जिसका मूवी में नाम पॉल है। पॉल अभी अभी जेल से छूटा था। पॉल चोरी की केस में अंदर गया था क्योंकि पहले वो एक ड्रग एडिक्ट था, पर जेल के दौरान उसने अपने आप को सुधार लिया था और छूटने के बाद वो किसी शरीफ आदमी की तरह ज़िंदगी जीना चाहता था, पर ऐसा होता नहीं क्योंकि एक बार जेल से नाता हो जाने के बाद उसे किसी जगह नौकरी नहीं मिल रही थी, इसलिए पॉल को भी मजबूरी में हाँ बोलना पड़ता है। अब उन्हें इस मिशन के लिए सिर्फ एक लड़की की ज़रूरत थी, इसलिए डैनियल एक सरीना नाम की बार डांसर को अपने टीम में ले लेता है, क्योंकि सरीना की ख्वाहिशें भी बहुत बड़ी थी। पर वो सभी सरीना को किडनैपिंग की बात नहीं बताते, वो उससे झूठ बोलकर काम करवाना चाहते थे कि हम एक एल्बम का शूट करने वाले हैं जिसमें तुम्हारी जरूरत है। अब सब कुछ सेट था। वहीं दूसरी ओर एड्रियन जो बॉडी बनाने के लिए स्टेरॉइड लिया करता था, जिसके साइड इफेक्ट उसकी बॉडी पर नजर आ रहे थे, उसका पेनिस रिप्रोडक्शन के लिए हार्ड नहीं हो रहा था। वो उससे काफी परेशान था, इसलिए वो डॉक्टर के पास जाता है, जहां पर एक फीमेल नर्स भी होती है। एड्रियन और वो नर्स एक दूसरे की ओर अट्रैक्ट हो रहे थे और वो डॉक्टर बताता है कि डरने की कोई बात नहीं है, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा। वहीं दूसरी ओर डैनियल और पॉल अपने मिशन के लिए हथियार लेने जाते हैं और पॉल शॉप के ओनर से झूठ बोलता है कि वो एक्स पैरा कमांडो है और वो शॉपकीपर उसकी बॉडी देखकर मान लेता है और उन्हें गन्स दे देता है। अब डैनियल पॉल और एड्रियन को प्लान बताता है कि वो विक्टर के फार्म हाउस के पीछे के रास्ते से अंदर घुसेंगे और इसे किडनैप कर लेंगे। और अगले दिन वो विक्टर को किडनैप करने के लिए वहां जाते हैं, पर वहां पर पार्टी हो रही थी, इसलिए वो तीनों वहां से भाग जाते हैं। अब वो दूसरा प्लान बनाते हैं कि वो विक्टर को उसके शॉप के बाहर से ही किडनैप करेंगे और विक्टर शॉप के बाहर आता है और वो तीनों उसे किडनैप कर लेते हैं। अब उनका प्लान स्टार्ट होता है। उन तीनों ने मास्क लगाया होता है ताकि विक्टर उन्हें पहचान ना पाए और वो विक्टर से बोलते हैं कि तुम अपनी वाइफ को कॉल करो और उसे बच्चों को लेकर कंट्री छोड़ने को बोलो, और वो विक्टर को टॉर्चर करने लगते हैं, इसलिए विक्टर को ये सब बोलना पड़ता है। अब वो विक्टर को एक खुफिया अड्डे पे ले जाते हैं और उसकी आंखों पर पट्टियां बांध देते हैं ताकि वो कुछ देख ना सके। और विक्टर उससे पूछता है कि तुम लोग ये सब क्यों कर रहे हो, और डैनियल अपनी आवाज बदल कर बोलता है कि हम बहुत कुछ डिजर्व करते हैं पर हमें वो नहीं मिलता।
इसलिए हम वो सब चीजें तुमसे छीन लेंगे। और विक्टर बोलता है कि सिर्फ मसल बनाने से ये सब नहीं मिलता। डैनियल ये सुनकर चौंक जाता है क्योंकि उसे कैसे पता चला कि हमारी मसल्स अच्छे हैं। और डैनियल उसे धमकाकर पूछने लगता है और विक्टर बताता है कि तुम्हारे सस्ते डीओ की वजह से मैंने तुम्हें पहचान लिया। अब वो उसकी आंखें खोल देते हैं और उससे बोलते हैं कि मुझे वो सब कुछ चाहिए जो तुम्हारा है। अगले दिन पॉल विक्टर के ऑफिस में जाता है और उसके नाम के सभी चीजों के डॉक्यूमेंट्स ले आता है। अब उन्हें इन सभी डॉक्यूमेंट्स पर विक्टर के सिग्नेचर करवाने थे, पर विक्टर नहीं मान रहा था। विक्टर को साइन के लिए मनवाना बहुत मुश्किल था, इसलिए पॉल इस प्लान से पीछे हटने के बारे में सोच रहा था। इसलिए डैनियल सरीना से बोलता है कि तुम्हें पॉल का ख्याल रखना है और सरीना बिना कुछ पूछे पॉल को अपनी ओर अट्रैक्ट करने लगती है और पॉल भी उसकी ओर अट्रैक्ट हो रहा था। तभी बार में एक आदमी आता है जिसका नाम ग्रीगा था। वो गोल्डन बीच का तीसरा सबसे अमीर आदमी था और वो सरीना को अपने साथ ले जाने लगता है, जो पॉल को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, पर पॉल इस समय कुछ नहीं कर सकता था और वो सभी विक्टर से साइन करवाने के लिए उसे टॉर्चर करने लगते हैं। पर विक्टर बहुत जिद्दी किस्म का आदमी था, इसलिए उसे साइन करवाना बिल्कुल भी आसान नहीं था। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि एड्रियन और उस नर्स को एक दूसरे से प्यार हो चुका है और फाइनली इतना टॉर्चर करने के बाद विक्टर साइन करने के लिए मान जाता है और साइन करता है। अब उन्हें सिर्फ उसकी पूरी प्रॉपर्टी को अपने नाम करवानी है, इसलिए डैनियल एक लॉयर के पास जाता है जो ये काम कर सकता है, पर वो लॉयर बोलता है कि आपको इस प्रॉपर्टी की नोटरी करवानी होगी और नोटरी करवाने के लिए विक्टर को भी यहाँ आना होगा। डैनियल उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करता है कि विक्टर बाहर गए हैं, क्या आप उसके बिना ही ये सब नहीं कर सकते? पर वो लॉयर ये बोलकर मना कर देता है कि आज के समय में कोई भी सर पर गन तान कर आपके साइंस ले सकता है, इसलिए नोटरी करने के लिए दोनों पार्टीज का यहाँ पर होना जरूरी है। अब डैनियल को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। तभी उसे याद आता है कि उसके जिम का ओनर भी एक नोटरी करने वाला है और डैनियल उसके पास जाता है और उसे कन्विंस करने लगता है, पर वो भी बोलता है कि ये करने के लिए दोनों पार्टीज का होना जरूरी है। और डैनियल उसे मनाने के लिए एक लालच देता है। उन्हें अपने जिम के लिए स्पॉन्सरशिप की जरूरत थी और डैनियल बोलता है कि मैं आपके लिए स्पॉन्सरशिप ले आऊंगा, बदले में आपको ये प्रॉपर्टी मेरे नाम पर ट्रांसफर करनी होगी, और वो मान जाता है। अब उनका प्लान पूरा हो चुका था। विक्टर की सारी प्रॉपर्टी उनके नाम आ चुकी थी, पर वो विक्टर को छोड़ नहीं सकते थे क्योंकि विक्टर ने उन तीनों का चेहरा देख लिया था, इसलिए वो तीनों विक्टर को मारने का प्लान बनाते हैं और वो विक्टर को एक कार में बैठाकर उसका एक्सीडेंट कराते हैं, पर उसमें विक्टर बच जाता है, इसलिए वो उसकी कार को ही जला देते हैं, पर फिर भी विक्टर बच जाता है, इसलिए वो विक्टर को कार से ठोक देते हैं और फाइनली विक्टर मारा जाता है और वो वहां से चले जाते हैं। पर सरप्राइजिंगली विक्टर फिर से बच जाता है और पुलिस वाले उसे हॉस्पिटल में ले आते हैं और विक्टर पुलिस को सारी बातें बताता है कि कैसे उसको किडनैप किया गया और उसकी पूरी प्रॉपर्टी को हथिया लिया गया। पर पुलिस को विक्टर की बातों पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि उसकी बॉडी में अल्कोहल पाया गया था और विक्टर को पहले भी ड्रग स्मगलिंग के केस में अरेस्ट किया गया था, इसलिए वो पुलिस वाले विक्टर की बातों पर भरोसा नहीं करते। अब हमें एक प्राइवेट डिटेक्टिव को दिखाया जाता है जो कि रिटायरमेंट ले चुका था और विक्टर अपनी मदद के लिए उसे कॉल करता है और उसे पूरी बात बताता है। वहीं दूसरी ओर डैनियल, पॉल और एड्रियन को जब पता चलता है कि विक्टर अभी भी ज़िंदा है तो वो उसे मारने के लिए हॉस्पिटल आते हैं। पर विक्टर यहाँ पर नहीं होता क्योंकि वो वहाँ से जा चुका था। पर डैनियल को ये बात पता चलती है कि उसने पुलिस को पूरी बात बता दी, पर पुलिस वालों को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है, इसलिए अब वो तीनों बेफिक्र हो चुके थे और वो अपनी लाइफ जैसे जीना चाहते थे वैसे जीने लगते हैं। डैनियल विक्टर के घर में रहने लगता है और एक नया घर लेता है और पॉल सरीना के साथ मज़े कर रहा होता है। वहीं दूसरी ओर वो प्राइवेट डिटेक्टिव विक्टर की मदद करने के लिए मान जाता है और वो डैनियल के बारे में और जानने के लिए उसके जिम को ज्वाइन करता है और डैनियल से जान पहचान बढ़ाने लगता है। और कुछ दिनों बाद एड्रियन उस नर्स से शादी कर लेता है। वहीं दूसरी ओर पॉल फिर से अपनी पुरानी लाइफस्टाइल में चला जाता है और वो फिर से ड्रग्स लेने लगता है और सरीना की फरमाइशें भी बढ़ती जा रही थी, जिसे पूरा करने के लिए उसके पास पैसे नहीं होते, क्योंकि पॉल ने सारे पैसे ड्रग्स और अयासी में उड़ा दिए थे। इसलिए पॉल बैंक के एक ऑफिसर पर हमला करता है और उससे पैसों का बैग लेकर भागने लगता है। पर वो पुलिस वाले भी पॉल का पीछा करने लगते हैं और इस गोलीबारी में पॉल के पैरों की एक उंगली कट जाती है और वो इसी हालत में एड्रियन की शादी में आता है और डैनियल को बताता है कि मेरे पैसे खत्म हो चुके हैं, मुझे और पैसे चाहिए। डैनियल को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। वही दूसरी ओर विक्टर जिम के ओनर को कॉल करता है और उसे धमकी देने लगता है कि तुमने जो किया है वो इलीगल है, तुमने दोनों पार्टीज़ के मौजूद हुए बिना प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की है। और ये सुनकर वो डर जाता है और डैनियल को ये बात बताता है और डैनियल उससे पूछता है कि विक्टर ने तुम्हें कहाँ से कॉल किया था और उन्हें विक्टर की लोकेशन पता चल जाती है, इसलिए वो विक्टर को ठिकाने लगाने के लिए वहाँ जाते हैं। पर विक्टर वहाँ से भी भाग चुका था। पर उस होटल के ओनर से उन्हें पता चलता है कि उसका बिल एक दूसरा आदमी दिया करता था और डैनियल उसका नाम जानकर चौंक जाता है क्योंकि वो उसी डिटेक्टिव को ट्रेन किया करता था। और डैनियल और एड्रियन उसे धमकाने के लिए उसके घर जाते हैं, पर वो वहाँ पर नहीं था। पर कुछ देर बाद वो वहाँ पर पहुँचता है और उसके साथ पुलिस भी होती है, इसलिए एड्रियन और डैनियल को वहाँ से वापस आना पड़ता है। अब उनके ऊपर दो मुसीबतें थी। पहला तो विक्टर था जो उन्हें पकड़वाने की कोशिश कर रहा था और दूसरा उनके सारे पैसे खत्म हो चुके थे, इसलिए उन्हें और पैसे चाहिए थे, जिसके लिए डैनियल डिसाइड करता है कि हमें एक और किडनैपिंग करनी होगी और वो ग्रीगा नाम के एक अमीर आदमी को किडनैप करने का प्लान बनाते हैं और वो तीनों ग्रीगा से एक बिजनेस मीटिंग का बहाना बनाकर एड्रियन के घर में मिलते हैं और डैनियल उसे अपने बिजनेस आइडिया के बारे में बताता है, पर ग्रीगा को शक होने लगता है, इसलिए वो डैनियल से बोलता है कि मैं तुम्हारे सीनियर से मिलना चाहता हूँ, जिसके कारण डैनियल को गुस्सा आने लगता है और वो गुस्से में आकर ग्रीगा को गलती से मार देता है।
और ग्रिगा की पत्नी जब ये सब देखती है तो एड्रियन उसे बेहोश करता है। इस सब के कारण एड्रियन के पूरे घर में खून फैल चुका था और वो उसे साफ करने की कोशिश करता है। वहीं दूसरी ओर डैनियल और पॉल ग्रीगा के घर जाते हैं और पैसे ढूंढने लगते हैं और उन्हें एक तिजोरी नजर आती है जिस पर कि लॉक लगा था। इसलिए डैनियल एड्रियन को कॉल करता है और उससे बोलता है कि उसकी पत्नी से तिजोरी का कोड पूछो और एड्रियन उससे कोड पूछने जाता है, पर वो देखता है कि वो मर चुकी है क्योंकि उन्होंने उसे बेहोश करने के लिए नशे की सुई दी थी, जिसके ओवरडोज के कारण वो मर गई थी। अब डैनियल को और कुछ नहीं सूझता, इसलिए वो ग्रीगा के घर से सारी कीमती चीजें चुरा लेता है और वो उन दोनों की बॉडीज को ठिकाने लगाने के लिए अपने अड्डे में ले जाते हैं और उनकी बॉडीज की छोटे छोटे टुकड़े करने लगते हैं और उनकी बॉडी पार्ट्स को तीन ड्रम्स में डालकर बंद कर देते हैं और उन्हें दूर एक नदी में फेंक देते हैं। वहीं दूसरी ओर वो डिटेक्टिव सारी बात पुलिस को बता देता है कि कैसे उन्होंने विक्टर की सारी प्रॉपर्टी को अपने नाम कर ली और एड्रियन की वाइफ जब घर आती है तो उसे भी सभी जगह खून के निशान दिखते हैं, जिसे कि एड्रियन ने साफ करने की कोशिश की थी, पर वो अच्छे से साफ नहीं हुआ था और वो पुलिस को कॉल करती है और पुलिस को ये बात भी पता चलती है कि यहाँ का तीसरा सबसे अमीर आदमी भी मिसिंग है, इसलिए उनका शक सिर्फ डैनियल, पॉल और एड्रियन पर ही था और पुलिस अपनी पूरी टीम लेकर उन्हें पकड़ने के लिए निकल जाती है और वो सबसे पहले पॉल को पकड़ते हैं और उसके बाद एड्रियन को और लास्ट में डैनियल को भी पकड़ लिया जाता है और उन्हें कोर्ट में लाया जाता है, जहां पर उन पे बहुत सी धाराएं लगाई जाती है, मर्डर, एक्सटॉर्शन, धोखाधड़ी। अब उनके बचने का कोई और रास्ता नहीं था क्योंकि ग्रीगा और उसकी वाइफ की बॉडी भी उन्हें मिल चुकी थी, इसलिए पॉल डैनियल और एड्रियन के खिलाफ गवाही देता है, जिसके कारण पॉल को 20 साल की सजा सुनाई जाती है, जबकि डैनियल और एड्रियन को मौत की सजा दी जाती है। और इस तरह ये मूवी खत्म होती है। ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित थी जिसमें कि तीन लोगों ने अपनी लाइफ को सुधारने के लिए शॉर्टकट लिया। अगर आपको ये मूवी की एक्सप्लेनेशन स्लैश समरी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.